पिछले कुछ समय से rashmika mandanna के खिलाफ trollers ने मोर्चा खोला हुआ है। वो सोशल मीडिया पर एक्ट्रेस को लेकर केवल नफरत और नेगेटिविटी ही फैला रहे हैं। एक्ट्रेस कुछ समय तक तो परेशान रही, लेकिन अब उन्होंने सभी को जवाब देते हुए पोस्ट शेयर कर दिया है। साउथ के star rashmika mandanna national crush है। पुष्पा the rise के बाद से ही तो हर घर में इन्हें जाना पहचाना जाने लग गया है। जितनी तेजी से के साथ इनकी फैन फॉलोइंग फिल्म के हिट होने के बाद बढ़ी है, वो वाकई में अद्भुत है। वेल, देखा जाए तो rashmika mandanna के जितने चाहने वाले बढ़े हैं, उतने ही नफरत करने वाले भी सामने खुलकर आए हैं। Good bye fame rashmika mandanna को सोशल मीडिया पर आजकल नफरत और नेगेटिविटी मिल रही है। यूजर्स उन्हें अनाप शनाप बोल रहे हैं। इंटरनेट पर खुद के लिए इतनी नफरत देख rashmika mandanna थोड़ी अपसेट जरूर है। सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए एक्ट्रेस ने इन्हीं यूजर्स को जवाब देते हुए अपनी बात सामने रखी है। rashmika mandanna ने लिखा है, पिछले कुछ दिनों से कुछ चीजें मुझे परेशान कर रही हैं, या यूं कहिए कि मैं कुछ महीने से परेशान हूँ। मुझे लगता है कि मुझे इन पर अब खुलकर बात कर ही लेनी चाहिए। मैं केवल अपने बारे में ही बात करूंगी जो शायद मुझे कई साल पहले कर लेनी चाहिए थी। मैंने जब से अपना करियर शुरू किया है, काफी नफरत मिल रही है। ट्रोल्स और नेगेटिविटी मेरे लिए एक पंचिंग बैग की तरह है। मैं अच्छी तरह से जानती हूँ कि जो लाइफ मैंने चुनी है वो एक कीमत के साथ आती है, और ये भी जानती हूँ कि मैं हर किसी को पसंद नहीं आ सकती हूँ, हर कोई मुझसे प्यार नहीं कर सकता है। इसका मतलब ये भी नहीं है कि अगर आप मुझे पसंद नहीं कर रहे हैं तो मेरे बारे में आप नेगेटिविटी फैलाने का अधिकार आपको है। आगे rashmika mandanna ने लिखा है, केवल मैं इतना ही जानती हूँ कि जिस तरह से मैं काम करती हूँ, सभी को खुश करने के लिए दिन रात मेहनत करती हूँ, काम करने के बाद का सुकून और खुशी जो मिलती है मुझे, मैं सिर्फ उसके ही बारे में सोचती हूँ। मैं कोशिश कर रही हूँ कि जो भी काम मैं करूँ उससे आपको और खुद को गर्व महसूस करा सकूँ। मेरे लिए देखना दिल टूटने जैसा ही है जब मैं खुद के लिए वो बातें सुन या पढ़ रही हूँ जो मैंने कही ही नहीं है। मैंने देखा है कि जो चीज़ें मैंने इंटरव्यू में कही है उसका गलत मतलब निकाला जा रहा है। इंटरनेट पर मेरे बारे में गलत चीज़ें फैलाई जा रही हैं, जो चीज़ें मेरी इंडस्ट्री के साथ रिलेशनशिप पर बुरा असर डाल सकती है। मैं केवल कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म का ही welcome करती हूँ, क्योंकि उससे मैं खुद में बदलाव लाने के साथ काम और बेहतर कर सकती हूँ। लेकिन मेरा सवाल आप लोगों से ये है कि नेगेटिविटी और नफरत मेरे बारे में फैलाकर आप सभी को आखिर क्या मिल रहा है। काफी समय से मुझे मेरे दोस्त कह रहे हैं कि मैं इन बातों को इग्नोर करूँ और काम पर फोकस करूँ, लेकिन मैं देख रही हूँ कि चीजें पहले से ज्यादा खराब होती जा रही है। इन बातों को कहकर मैं किसी को नीचा नहीं दिखाना चाहती हूँ, मैं बस यही अपने दिल की बात रख रही हूँ। rashmika mandanna ने आखिर में लिखा कि मैं बतौर इंसान खुद को नहीं बदल सकती। इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप लोग मुझे केवल नफरत ही देते रहें। इतना सब जो कुछ मैं कह रही हूँ केवल अपने हेटर से ही कह रही हूँ। जो लोग मुझसे प्यार करते हैं वो इस बात को अपने दिल से ना लगाएं, मुझे प्यार करते रहें। आप सभी का लगातार मिलने वाला प्यार और सपोर्ट ही तो है जिसके बदौलत मैं हिम्मत जुटा पाई हूँ और अपनी बात को कह पाई हूँ। मेरे पास और मेरे आसपास के लोगों को देने के लिए केवल प्यार है। जिन लोगों ने मेरे साथ और मेरे उनके साथ काम किया है, आप हमेशा मेरे दिल के करीब रहेंगे।
मैं आगे और मेहनत करूंगी और बेहतर करने की कोशिश करूंगी। आप लोगों को खुश करके मैं भी खुश रह पाती हूँ। काइंड रही है, हम सभी अपना बेस्ट देने का कोशिश करेंगे। Thank you. बता दें कि rashmika mandanna के इस पोस्ट से साफ हो गया है कि वो अपने हेटर्स के लिए क्या कुछ कहना चाहती है। अब देखना इंटरेस्टिंग होगा कि हेटर्स को जवाब मिलने के बाद क्या वो rashmika mandanna के खिलाफ नफरत फैलाना बंद कर देंगे या फिर नहीं। तो दोस्तों, इसको लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।